नमस्कार दोस्तों मैं प्राची आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज मैं कच्चे आम का खटी मीठी चटनी बनाऊंगी वो चटनी खाने में बहुत ही टेश्टी लगती है और बनाने में बहुत ही जटपट बन जाती फिर चलिए बनाना सुरू करते हैं ये हम दो आम बड़े-बड़े लिए हैं गुल लिए हैं इसको भी थोड़ा मैस करके रख लिए हैं ये सौफ लिए हैं कराईल लिए हैं नमक लिए हैं गरम मसाला लाल मिर्च पाउडर फूर्ट कलर अब हम चलिए सबसे पहले आम को हम छील लेते हैं ये देखिए कितने बड़े-बड़े है आम, इसलिए दो ही आम में हो जाएगा, अब इसको हम अच्छे से छील लेते हैं, ये देखिए आम को हम दोनों छील लिए हैं, अब हम इसको काट लेंगे, इसको छोटे-छोटे पीश में हम काटेंगे, ज्यादा बड़ा नहीं काटे यह देखिए कितना अच्छे से कट रहा है यह देखिए हम काट के रख लिये हैं पूरा आम कितना अच्छे से कट गया है यह देखिए अब गैस पे हम कड़ाई रख दे रहे हैं चलिए अब हम इसमें एक चम्मत तेल डालेंगे तेल हमारा गरम हो रहा है तेल हमारा गरम हो गया है अब हम इसमें सौफ डालेंगे करायल भी डाल देंगे अब थोड़ी देर तक इसको भूनेंगे यह देखिए अब हम भून लिये हैं अब इसमें हम आम को डाल देंगे आम भी डालके हम भूनेंगे थोड़ी देर तक यह देखिए अब हम इसमें नमक भी डाल दे रहें साधा गरम मसाला भीसी में डाल देंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी डाल देंगे अब इसको भी अच्छे से मिला देंगे यह देखिए कितने अच्छे से मिल गया है अब हम इसमें गुड़ को भी डाल देंगे यह देखिए गुड़ को हम मैस करके रखे थें इसलिए अच्छे से मिल गया है अब हम इसमें एक ग्लास छोटा पानी डाल दे रहे हैं अब इसको भी अच्छे से चला देंगे अब इसमें हम fruit color भी डाल देंगे ये देखिए color भी डाल दिये है color डालने से चटनी का color बहुत अच्छा आ जाता है ये देखिए ऐसे ही हम पका लेते हैं कुछ देर तक ये देखिए color किता अच्छा आ गया है हलका चटनी हमारी पक गई है अभी थोड़ी देर और पकेगा ये देखिए चटनी हमारी बनके तयार हो गई है कितनी अच्छी चटनी बनके तयार हो गई है अब आप लोग भी बनाईए और खाईए घर में सबको बनाके खिलाईए ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए सेयर कीजिए सब्स्प्राइब जरूर कीजिए बाई बाई अच्छा लगा है